So welcome to signature ecom solutions, I am Rishi और आज की वीडियो में बात करूंगा मीशो के जो इंक्रीज हुए हैं रिवर्स शिपिंग चार्ज उसके बारे में। स्क्रीनशॉट मैंने लेके रखा हुआ है, आ, न्यू का तो आपको पोर्टल पर मिल ही जाएगा, मैं आपको शो कर देता हूँ कैसे आपको मिलेगा। आप अपने मीशो के पोर्टल में अगर जाएंगे, जो आपका सप्लायर पोर्टल है उस पर आप जाएंगे, सप्लायर पोर्टल में आप रिटर्न्स पे जाएंगे, रिटर्न्स में जाने के बाद आप ये कुरियर पार्टनर वाले ऑप्शन पर जाएंगे। कुरियर पार्टनर वाले ऑप्शन पे जाते ही आपको ये मिलेगा, यहाँ पर व्यू रेट कार्ड पे आप क्लिक करेंगे तो ये न्यू रेट कार्ड है जो मीशो का, ये यहाँ पे अपडेट हो गया है। रिवर्स शिपिंग चार्जेस हैं ये, इंक्लूडिंग जीएसटी है ये, राइट। तो आपको इसको समझना पड़ेगा, इंक्लूडिंग जीएसटी है। सो कुरियर पार्टनर्स के नेम यहाँ पर लिखे हुए हैं, 500 ग्राम से नीचे तक वो कितना लेंगे, 500 ग्राम से लेके हज़ार ग्राम, 501 ग्राम से लेके 1000 ग्राम तक कितना लेने वाले हैं, ये कितना लेने वाले हैं। तो ये वेट वाइज यहाँ पर दे रखा है, ये आप लोग समझ जाना। इसके अलावा ये वाला बहुत कम सेलर समझ पाते हैं, इसको मैं बता देता हूँ। ये क्या होता है, अगर आपका 2501 ग्राम है या उससे ऊपर है तो क्या होगा, तीन सौ बयालीस रुपये प्लस सत्तावन रुपये फॉर एवरी नेक्स्ट 500 ग्राम आपका लग जाएगा, ठीक है। तो इसको आपको समझना पड़ेगा कि इतना तो लगेगा ही लगेगा, बाकी सत्तावन रुपये एक्स्ट्रा 500 ग्राम 500 ग्राम पे जितने 500 ग्राम होते हैं उस पर लगता जाएगा, तो ये काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। सो इसको आपको समझना है। ये न्यू वाला है जो अभी अभी अपडेट हुआ है, ये है रिवर्स शिपिंग चार्जेस। जब आप मीशो में अपने प्रोडक्ट को कस्टमर को भेजते हो तो ऑब्वियसली वहाँ पर तो क्या होता है, चार्जेस जो लगते हैं शिपिंग चार्ज वो कस्टमर से बियर करता है, बट जब रिटर्न आते हैं आपके तो रिटर्न्स आपके रिवर्स शिपिंग चार्ज उसमें लगने वाले हैं, राइट। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि रिवर्स मतलब रिटर्न्स जो है वो कम हो। इसके अलावा मीशो ने अभी ये गाइडलाइंस भी निकाली है कि आपके सारे प्रोडक्ट जो भी आप डिस्पैच करोगे वो चेक किए जाएंगे, अगर उसमें कोई भी गड़बड़ हुई तो उसकी विजिबिलिटी कम कर दी जाएगी। तो आप पैकिंग के टाइम पे, शिपिंग के टाइम पे इस चीज़ का ध्यान रखिए। सो, ये तो है न्यू वाला जो अभी अब चल रहा है, स्टार्ट हो गया है, चारों कंपनीज का यहाँ पर अपडेटेड है। बट एक old वाला मैं आपको दिखा देता हूँ। old वाले का स्क्रीनशॉट मैंने लेके रखा हुआ है, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, ये है old वाले का स्क्रीनशॉट यहाँ पर है। लेके क्या रखा हुआ है, वीडियो से मैंने निकाल लिया था क्योंकि मैंने इस पे वीडियो बनाई थी रिसेंटली, जहाँ पर मैंने आपको बताया था कि अपना आप कुरियर पार्टनर कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो वो वीडियो भी मैं लास्ट में दे दूंगा, वो अच्छे से देख लेना। सो ये थोड़ा ब्लर है क्योंकि वहाँ से मैंने स्क्रीनशॉट ले रखा है, फिर भी आ, हम इसको देख लेंगे। अच्छा, एक काम करते हैं, हम सीधे वीडियो ही प्ले कर देते हैं, वहाँ से हमको ये डायरेक्टली मिल जाएगा। सो डायरेक्टली वीडियो हम प्ले कर लेते हैं। ये वाली वीडियो थी, मैं आपको इसका लिंक भी दे दूंगा, ये वीडियो हम प्ले कर लेंगे। I think video में हम और क्लियरली इसको देख पाएंगे। सो वीडियो प्ले कर लेता हूँ मैं, उसके बाद हम कंपेयर कर लेंगे। दैट्स इट, वीडियो इतनी ही है। सो देख लेते हैं, हम इसको स्किप कर देता हूँ।
डायरेक्ट हम वहीं पर चले जाएंगे जहाँ पर मैं ये एक्सप्लेन कर रहा था।
में ज़्यादा गैप नहीं है, ठीक है।
हाँ, यही जगह है।
वहीं आप।
वॉइस में इसका क्लोज कर देता हूँ। ओके, सो ये है, इसको मैं लार्ज स्क्रीन पर कर देता हूँ, just a second. Okay, so ये दे रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप चाहें तो इसको जूम कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखो 88 था पहले, 88, एक्सप्रेस बी का 88 था 500 ग्राम से नीचे, 88, 91 था शेडोफैक्स का, डिलीवरी का 118 और ई कॉम का 121। और 500 ग्राम से ऊपर देखें तो ये रेट हुआ करता था, राइट। सो, uh, हमारा ज़्यादातर सेलर का जो है 500 ग्राम से नीचे या 500 से 1000 के बीच में ही होता है। तो आप यहाँ पर कंपेयर करिए, एक्सप्रेस बी का पहले यहाँ 88 था, यहाँ एक सौ, अ, इकतालीस था, राइट। अब देख लेते हैं 88 और 141। अब ये जो हो गया है वो हम देख लेते हैं, ये वाला आपका नया है 88 141, और इसमें जो चार्जेस हो गया है वो है 114 और 171। अब आप लगाओ कितने रुपए इसमें बढ़ गए हैं, राइट। मतलब नियर अबाउट इसमें 26-27 रुपए आपके बढ़ गए हैं। तो आप कंपेयर कर सकते हो अपने हिसाब से, पोर्टल पर जाके आप देख सकते हो। ये अब 114 हो गया है जो कि पहले 88 हुआ करता था। तो आप देख लो 114 88 माइनस कर दो तो लगभग 26 रुपये आते हैं I guess. तो 26 रुपये यहाँ पे बढ़ गए हैं। और तो आप देखिए ये आप कंपेयर कर लेना, मेरे हिसाब से हर कुरियर पार्टनर ने अपने चार्जेस जो हैं वो बढ़ा दिए हैं। यहाँ पर शेडोफैक्स ने भी, डिलीवरी ने भी, ये ई कॉम एक्सप्रेस ने भी, और हर चार्जेस में लगभग 25, 20 या 30 रुपये बढ़ गए हैं। आप यहाँ पर देख भी लो, 114, 88 का 114 हो गया, वो 91 का एक सौ इकत-, एक सौ तेरह हो गया है, डिलीवरी 141 हो गया है, 141। और पहले कितना हुआ करता था डिलीवरी का हम वो देख लेते हैं। देखिए 141 हो गया है अभी, और पहले ये था इक्यान, एक सौ अट्ठारह, राइट, 118 से 141 पहुंच गया है। तो कितना हो रहा है ये, लगभग 20-22 रुपये इसमें भी, 23 रुपये इसमें भी बढ़ गए हैं, राइट। तो लगभग 20-25 रुपये आप मान के चलो, 25 रुपये लगभग बढ़ गए हैं। अगर आपका 4 में से एक प्रोडक्ट भी रिटर्न आता है तो 25 रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। ये वीडियो का लिंक मैं लास्ट में दे दूंगा। सो आप क्या कर सकते हो, देखो पच्चीस रुपये ये जो हैं ऑब्वियसली आपके हर प्रोडक्ट में तो नहीं कटेंगे ना, जो प्रोडक्ट रिटर्न आएगा उसी में कटेंगे। तो आप अपना एक रिटर्न परसेंटेज देख लो कि अभी आपका भाई क्या रिटर्न परसेंटेज चल रहा है। मान के चलो अगर मैं इन सेलर की बात करूं और यहाँ पर मैं रिटर्न परसेंटेज का ओवरव्यू देखूं, क्योंकि ये कस्टमर रिटर्न में लगने वाला है, राइट। तो एक महीने का कस्टमर रिटर्न यहाँ पर चल रहा है चौदह परसेंट, राइट। मतलब हर सौ प्रोडक्ट में से चौदह प्रोडक्ट रिटर्न आ रहे हैं। क्लियर है? मतलब हर दस में से वन पॉइंट फोर प्रोडक्ट रिटर्न आ रहे हैं, मतलब दस में से एक या दस में से दो हम मैक्सिमम मान के चल सकते हैं। तो दस में से दो प्रोडक्ट पे तो इतना चार्ज मेरा लगने वाला है। तो उस हिसाब से मैं दस प्रोडक्ट, मतलब ये देखिए दस में से दो प्रोडक्ट पे लगेगा, मतलब मान के चलिए एक सौ इकतालीस, एक सौ इकतालीस लग गए, मतलब लगभग टू फोर्टी, टू एट्टी रुपीज़ लगेंगे मेरे एक्स्ट्रा, राइट। तो वो टू एट्टी रुपीज़ में दस प्रोडक्ट में डिवाइड कर दूंगा, तो two eighty divide by ten is equal to अट्ठाईस हो रहा है। तो हम अट्ठाईस अट्ठाईस रुपये हर प्रोडक्ट में या पच्चीस रुपये बीस रुपये बढ़ा सकते हैं हर प्रोडक्ट में, राइट। तो इस तरीके से आपको ये काउंटर करना पड़ेगा, या तो आपको अपने return rate, customer return rate को थोड़ा रिड्यूस करना पड़ेगा। बट ये है कस्टमर को काफ़ी मतलब बहुत लिबर्टी है इसमें मीशो में, तो उस वजह से कस्टमर रिटर्न कर ही देता है। तो चौदह पंद्रह अट्ठारह इतना तो चलते रहता है हर सेलर का। तो आप इस तरीके से कैलकुलेट कर लेना कि दस में से आपके, ये तो सौ में से है, तो दस में से आपके कितने परसेंट रिटर्न हो रहे हैं। अगर उतने परसेंट रिटर्न होंगे तो कितने चार्जेस लगेंगे, आप अपना वेट स्लैब देख लेना, राइट। एक एवरेज लगा लेना और उसको दस से डिवाइड कर देना, जितने रुपए होंगे उतने हर प्रोडक्ट में ऐड कर देना, राइट। क्योंकि ऑब्वियसली आपको भी अपना मार्जिन रखना है, क्लियर है। सो आप इस चीज़ पे ध्यान रखना, ये आपके इंक्रीज रेट हैं। सो इसी को अपडेट करने के लिए मैंने वीडियो बनाई थी। आई होप ये आपको वीडियो हेल्प करेगी। कमेंट में अपने ओपिनियन ज़रूर बता देना और इंस्टाग्राम पे ऋषि डॉट ई कॉमर्स से आप मुझे ढूंढ सकते हो। बाकी एक तारीख को आपको पता ही है लाइव आने वाला हूँ, एक तारीख को दिन में ग्यारह बजे, right. Till then thank you very much.